Amino sugar, amino sugar. अच्छा ये कैसे बनता है, इसको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा। अमाइनो शुगर कैसे बनता है तो इसको समझना है। If second hydroxyl group of beta D glucose, मतलब बीटा ग्लूकोज आ रहा है, बीटा ग्लूकोज बनाना आएगा, देखो ना ये बीटा ग्लूकोज है, इसका सेकेंड हाइड्रोक्सिल ग्रुप की बात कह रहे हैं, इसके सेकेंड हाइड्रोक्सिल ग्रुप की बात की जा रही है। ये बीटा डी ग्लूकोज कहा मतलब OH ऊपर होना चाहिए, अल्फा डी ग्लूकोज कहा मतलब OH नीचे होना चाहिए, बीटा डी ग्लूकोज कहा मतलब OH ऊपर होना चाहिए, इसका फर्स्ट कार्बन का OH ऊपर होना चाहिए और सेकेंड हाइड्रोक्सिल का OH नीचे तो है ही। तो देखना, if second hydroxyl group of beta D glucose है ना <clears throat> is replaced by either NH2 group, देखिए अमाइनो का मतलब ये हो गया NH2, NH2 group or N acetyl amino group, ये अमाइनो ग्रुप हो गया, अमाइनो ग्रुप या N acetyl amino group. N acetyl amino group क्या है, NH2 CO CH3, N acetyl amino group, it is amino sugar, this is called as amino sugar, this is called as amino sugar. इसको अमाइनो शुगर कहते हैं। कैसे, कैसे देखना, बनाइए बीटा डी ग्लूकोज, इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है तैयारी करना, और बेसिक से तैयारी करना इतना आसान नहीं है। रटना आसान है, समझना आसान नहीं है, ठीक है। लेकिन दोनों में अंतर क्या है, रटने वाली चीजें बाद में डिफिकल्ट हो जाएँगी और समझने वाली चीजें बाद में आसान हो जाएँगी, है ना। तो चलिए देखिए हमने बनाया यहाँ पे क्या, ये देखना, बीटा डी ग्लूकोज बना दीजिए, बीटा डी ग्लूकोज बना दीजिए, ये हमने बीटा, अरे यार क्या कर रहे हैं, ये बना दिया हमने बीटा डी ग्लूकोज, मतलब हमें OH को ऊपर ले जाना है पहले कार्बन का, बस दैट्स ऑल। बाकी सेकेंड OH नीचे, थर्ड OH ऊपर, फोर्थ OH, CH2OH, ये क्या है? बीटा ग्लूकोज। ये क्या है भाई? Beta glucose. ये क्या है? Beta glucose. इसी OH को हमने कहा, इसी OH को रिप्लेस कर दीजिए किससे, या तो NH2 से या तो एन एसिटाइल अमाइनो एसिड से, एन एसिटाइल अमाइनो ग्रुप से, एन एसिटाइल अमाइनो ग्रुप हमने ऐसे लिख देना, एन एसिटाइल, अच्छा ऐसे लिख देना N H C O C S three, ठीक, यही है ना। <clears throat> ठीक है, देखना ये क्या बना, जरा ध्यान से देखना भाई, रटना नहीं है। ये क्या बना, ये बन गया कुछ नहीं, ओ एच एच, इसको एन एच टू से रिप्लेस किया था, ये तो है ही, बाकी सारे स्ट्रक्चर सेम है, हम नहीं लिख रहे। इसको हम कहेंगे beta D glucose amine, glucosamine. क्या कह दिया इसको? Beta D glucosamine. अरे भाई ग्लूकोज अमाइन जोड़ दिया, इसको कह दिया बीटा डी ग्लूकोसामिन। ठीक, इसको क्या कहेंगे? अगर मान लीजिए इसी को इससे रिप्लेस कर दिया, स्ट्रक्चर तो सेम है सब कुछ, बस यहाँ पे हम N H C O C S three जोड़ दे, और ये ओ एच है ही, ये एच है ही, ये ओ एच है ही, ये एच है ही, ये ओ एच है ही, ये एच है ही, ये C S two O H है और ये एच है। ये बन गया beta D N acetyl, N acetyl glucosamine. Beta D N acetyl glucosamine मतलब बीटा डी नैग। अब बताओ नैग सुना था जिंदगी में? नैग तो बहुत बार सुना है। एन एसिटाइल ग्लूकोस अमीन, ये अमाइनो शुगर है। नैग, नैग इसी को कहते हैं नैग। बीटा डी ग्लूकोज से ही इसके OH को एन एसिटाइल अमाइनो ग्रुप से कन्वर्ट कर दिया, तो यही हो गया नैग। क्या हो गया? नैग। ठीक है, एक बार देख लीजिए, एक बार देख लीजिए इसको।
समझ आ गया? आइए अब देखते हैं, अब देखते हैं कि नैग जो बना है ना, नैग के कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स ऑफ नैग। अब आप कहेंगे नैग को समझ आ गया, अरे नैग तो अमाइनो शुगर है भाई, बीटा डी ग्लूकोज से बना है। इसके दो कंपोनेंट, पहला एक तो Chitin, Chitin नाम सुना है? Chitin कहाँ सुना है? Chitin होता है दो तीन जगहों पे प्रेजेंट। पहला तो cell wall of fungi, fungi की सेल वॉल Chitin की बनी होती है, और दूसरा exoskeleton of arthropoda, exoskeleton of arthropoda, तीसरा सीटी ऑफ एनिलिडा, एनिलिडा के सीटी में, चौथा गीजर्ड ऑफ कॉकरोच, कॉकरोच के गीजर्ड जब पढ़ेंगे ना तो उसमें आपको काइटिनस टीथ देखने मिलेंगे। सिक्स काइटिनस टीथ होता है, कितना? सिक्स। तो ये Chitin है, क्या है? Chitin. अब देखिए सेल वॉल ऑफ फंजाई को इसलिए, इसीलिए Chitin को जो है ना फंगल सेलुलोज के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? फंगल सेलुलोज के नाम से भी जानते हैं, फंगल सेलुलोज के नाम से भी जानते हैं। किसको? Chitin को। ठीक, अब चलिए देखिए मेरी बात को ध्यान से सुनना है। Chitin है क्या? तो chitin is polymer of NAG, NAG का ही पॉलीमर है और इसीलिए Chitin एक होमोपॉलीसेकेराइड है। आपका एक कंफ्यूजन दूर कर दें कि किसी जब पुरानी एनसीईआरटी में इसको हेटेरोसेकेराइड दिया था, पुरानी एनसीईआरटी में Chitin हेटेरोसेकेराइड दिया था, तो जब हम अपने स्टूडेंट को पढ़ाते थे तो कभी एनसीईआरटी ध्यान दिया तो आके हमसे बहस कर लिए, मैम ये एनसीईआरटी में हो हेट्रो दिया है, आपने होमो पढ़ाया। मैंने कहा भाई हम पढ़ाते हैं, हमें पता है ना, हम उनसे क्या बहस करें जो बस रटते हैं। हम तो जानते हैं ना कि हमने, हमारे पास कॉन्सेप्ट है NAG NAG NAG, जब एक ही टाइप के मोनोमर मिलके पॉलीमर बना देते तो उसको हम होमो कहते हैं। तो chitin is the homopolymer of NAG, यही NAG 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 मिलके Chitin बनाएगा। दूसरा, दूसरा cell wall of bacteria, cell wall of bacteria, बैक्टीरिया की सेल वॉल में नैग का क्या रोल है भाई? बैक्टीरिया की सेल वॉल में नैग का रोल ये है कि इसमें होता है, बैक्टीरिया की सेल वॉल बनी होती है पेप्टाइडोग्लाइकन की। पेप्टाइडोग्लाइकन, फिर सुनिए भाई, पेप्टाइडोग्लाइकन आर इसी को म्यूरिन कहते हैं। क्या कहते हैं? Murein, very very IMP, very very IMP, है ना, ठीक है, इसी को म्यूरिन कहते हैं। अब बताइए, कल एक थंब रूल बताया था, पेप्टाइडोग्लाइकन मतलब पेप्टाइड प्रोटीन, मतलब पेप्टाइड मतलब प्रोटीन यहाँ कम और Carbohydrates ज्यादा है। इसमें दो पार्ट होगा, एक पार्ट क्या होगा, पेप्टाइड्स, तो पेप्टाइड्स यहाँ कम होंगे काफी, और लगभग यहाँ पे मान लीजिए कि आठ दस अमीनो एसिड का पेप्टाइड होता है, ठीक। और एक पार्ट होगा ग्लाइकन, ग्लाइकन का मतलब Carbohydrates, और इस Carbohydrates वाले पोर्शन में बना होता है ये नैग और नैम का। अब आप कहेंगे नैम कौन सी बला है, तो नैग तो पता है, व्हाट इज नैम? तो नैम का फुल फॉर्म है N acetyl muramic acid, N acetyl muramic acid. और ये कैसे बनता है भाई? तो आप कहेंगे नैग से ही बनता है ये। नैग बन गया, ये पूरा नैग बन गया। ध्यान से देखिए, बता देते हैं, ये नैग बना हुआ है। नैग का जो थर्ड हाइड्रोक्सिल है, this is replaced by lactic acid. ये लैक्टिक एसिड से रिप्लेस हो जाए, लैक्टिक एसिड से रिप्लेस हो जाए तो NAG,NAM में कन्वर्ट हो जाएगा। तो नैग एंड नैम ये मिलके बैक्टीरिया का सेल वॉल। तो नैग के कंपोनेंट, नैग कहाँ कहाँ पाया जाता है? Chitin में और बैक्टीरिया की सेल वॉल में। आई होप कि आज हमने आपको बहुत सारी चीजें बता दी हैं, यहाँ से कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। जितनी बातें आपको बताई हैं उतना ही पढ़िए, धीरे धीरे कोर्स को आगे लेके चल रहे हैं, ताकि आप सबको स्टार्टिंग में हमने ऐसा टॉपिक हम इसलिए चुनते हैं कि ये हर जगह मिलता है, हमें हर जगह मिलता है और।